हमारे YouTube channel aim changer 2.0 पर आप सभी का स्वागत है। ये यूपी बोर्ड अनसाल पेपर क्लास टेन का है, साइंस BIOLOGY. ये सेट नंबर पाँच है 2020 का और इसके, इसका कोड संख्या है 824 NM। ठीक है, आपका BIOLOGY पार्ट खंडगा में होता है तो पहला बहुविकल्पीय प्रश्न होता है। तो पहले का का है प्रश्न, पादप में जाइलम उत्तरदायी है। पादप में जाइलम उत्तरदायी है किसके लिए? जल के वहन के लिए या भोजन के वहन के लिए या अमीनो अम्ल के वहन के लिए या ऑक्सीजन के वहन के लिए। तो पादप में जाइलम उत्तरदायी है किसके लिए? जाइलम किसका वहन करता है? जल का वहन करता है। तो आपका पहला विकल्प क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। पादप में जो जाइलम होता है वो जल के वहन के लिए उत्तरदायी होता है। तो आपका विकल्प पहला जो है इसमें सही हो जाएगा। दूसरा देखिए, लिखा है गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं करते हैं? गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं करते हैं? क्या धूप वाले दिन नहीं करते हैं, या बादलों वाले दिन नहीं करते हैं, या गर्म दिन नहीं करते हैं, या पवन वायु यानी पवनों वाले दिन नहीं करते हैं, यानी वायु वाले दिन नहीं करते हैं। तो इसका कौन सा सही होगा? ख, यानी कि दूसरा, ख का दूसरा आंसर आपका सही होगा। बादलों वाले दिन गर्म जल प्राप्त करने के लिए हमें सौर जल तापक का उपयोग बादलों वाले के दिन नहीं करना पड़ता है। तो आपका विकल्प दूसरा जो है इसमें सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, विकल्प दो। अगला देखिए, मस्तिष्क उत्तरदायी है। मस्तिष्क उत्तरदायी है सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शरीर का संतुलन बनाने के लिए या इनमें से सभी। तो मस्तिष्क देखिए सोचने के लिए भी होता है, हृदय स्पंदन के भी के लिए भी उत्तरदायी होता है, शरीर का संतुलन बनाने के लिए भी उत्तरदायी होता है। अर्थात इसका उत्तर क्या होगा? चौथा, इनमें से सभी। इसका कौन सा विकल्प सही होगा? इनमें से सभी। अगला है, निम्न में से कौन सा एक मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? क्या अंडा, अंडाशय या गर्भाशय या शुक्रवाहिका? यहाँ पर क्या रहेगा? शुक्रवाहिका या डिंब वाहिनी। तो कौन सा मादा जनन अंग का भाग नहीं है? तो अंडाशय भी है, गर्भाशय भी है, डिंबवाहिनी भी है, शुक्रवाहिका नहीं है। तो यही विकल्प आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है दूसरे का का, तो स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ कौन सी है, उनके अंतिम उत्पाद क्या है? ये आपका दो नंबर का है। तो स्वपोषी मतलब स्वपोषण का शाब्दिक अर्थ क्या है? स्वयं को पोषित करना।
स्वपोषण का शाब्दिक अर्थ क्या है? स्वयं को पोषित करना। जैसे हरे पादप कार्बन डाइऑक्साइड और जल से प्रकाश तथा पर्णहरिम की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपने भोज्य पदार्थों का निर्माण स्वयं कर लेते हैं। इस प्रकार वे जीव जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं वे क्या कहलाते हैं? स्वपोषी कहलाते हैं। तथा एक यह एक ऐसा मतलब कि इस प्रकार का पोषण क्या कहलाता है? स्वपोषी पोषण कहलाता है। तो हरे पेड़ पौधे अपना भोजन क्या करते हैं? स्वयं बनाते हैं। उनको अपने भोजन बनाने के लिए किसी मतलब कि जैसे और चीज़ों की आवश्यकता नहीं होती, वे वातावरण से ही प्राप्त चीज़ों से अपना भोजन बना लेते हैं। फिर क्या है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले अधिकांश पौधे क्या हैं? स्वपोषित हैं। स्वपोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ जल, कार्बन डाइऑक्साइड, पर्णहरित व सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति होती है और इसके उत्पाद ग्लूकोज व ऑक्सीजन है। स्वपोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ क्या चाहिए? जल चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, पर्णहरिम चाहिए, सूर्य का प्रकाश चाहिए और फिर इसके उत्पाद के रूप में इसको क्या प्राप्त होता है? ग्लूकोज और ऑक्सीजन। इसको हम इस अपक्रिया के द्वारा देख लेते हैं। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लिया, मिट्टी से जल को अवशोषित किया, फिर पर्णहरिम यानी क्लोरोफिल की उपस्थिति, क्लोरोफिल यानी कि ये स्वपोषण की प्रक्रिया केवल हरे पौधों में होती है। तो हरे पौधों में क्या पाया जाता है? पर्णहरिम। किसकी उपस्थिति में? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में। तो हरे पेड़ पौधे, देखिए हरे पेड़ पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, हरे पेड़ पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड तथा मिट्टी से जल को अवशोषित करके अपने भोजन यानी ग्लूकोज का निर्माण करते हैं तथा जल, ग्लूकोज और जल का निर्माण करते हैं तथा ऑक्सीजन को क्या करते हैं? मुक्त करते हैं, जिसको हम लोग ग्रहण करते हैं। तो ये आपकी अपक्रिया, इसको आप याद रखिएगा। Six C O two plus twelve H two O arrow chlorophyll और सूर्य का प्रकाश C six S twelve O six plus six S two O plus six O two. ये जो ऊपर का एरो बना हुआ है इसका मतलब है कि ये वातावरण में उत्सर्जित हो रहा है या वातावरण में यह गैस जो है मुक्त हो रही है, ठीक है। तो ये आपका हो गया स्वपोषण। अगला आपका है दूसरा, दूसरे का खा, मानव वृषण के कार्यों का उल्लेख कीजिए। ये भी आपका दो नंबर का है। मानव वृषण के कार्यों का उल्लेख कीजिए, ये भी आपका कितने नंबर का है? दो नंबर का। तो मानव में वृषण एक नर जननांग अंग है। मानव में जो वृषण है वो क्या है? एक नर जननांग है। ये उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थित होता है।
इसका मुख्य कार्य क्या होता है? शुक्राणुओं का उत्पादन करना। वृषण का मुख्य कार्य क्या होता है? शुक्राणुओं यानी स्पर्म्स का उत्पादन करना। इसका तापमान शरीर के तापमान से दो से तीन डिग्री सेल्सियस कम होता है। जैसे हमारे शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है तो ये सैंतीस डिग्री सेल्सियस तापमान आ, मतलब सहन नहीं कर सकता है। अगर ऐसा मतलब होता है तो इसमें स्पर्म्स का निर्माण ना हो पाता। इसलिए ये शरीर के बाहर स्थित होता है, अर्थात सैंतीस डिग्री सेल्सियस से दो से तीन डिग्री सेल्सियस कम होता है। यानी कि हम चौंतीस या पैंतीस मान करके कह सकते हैं कम होता है। तो जिससे जब कम रहेगा तभी इसमें स्पर्म्स का निर्माण होता है। तो कम होने से कम होता है, जो शुक्राणुओं के निर्माण में क्या होता है, सहायक होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जैव विकास को उपयुक्त उदाहरण की सहायता से स्पष्ट कीजिए। तो जैव विकास किसे कहते हैं? सरल संरचना वाले जीवों से आधुनिक जटिल जीवों के क्रमिक विकास को ही क्या कहते हैं? जैव विकास कहते हैं। जैव विकास किसे कहते हैं? सरल संरचना वाले जीवों से आधुनिक जटिल जीवों के क्रमिक विकास को जैव विकास कहते हैं। जैसे पहले हमारे हमारे पूर्वज जो थे वो बंदर के समान दिखते थे, फिर धीरे धीरे उनका विकास होता गया। वो बंदर से फिर थोड़ा वो पहले वो झुक कर चलते थे, फिर वो सीधा चलने लगे। उनके शरीर में पहले बाल होते थे, फिर बाल मतलब बहुत कम हो गए। तो इस तरीके से पहले सरल संरचना वाले जीव थे, फिर सरल से अब जटिल संरचना वाले जीव का क्रमिक विकास होता जा रहा है। तो इसी को हम क्या कहते हैं? जैव विकास कहते हैं। इसी का उदाहरण जैसे देखिए, अफ्रीका के जंगलों में, जैसे अफ्रीका के जंगलों में वातावरणीय परिवर्तन के कारण घास तथा शाकीय पादप नष्ट हो गए, जिस कारण जिराफ पूर्वजों को, जो कि सामान्य आकार के थे, ऊँचे पादपों से भोजन भोजन प्राप्त करने के प्रयास में अपनी गर्दन तथा आगे की टांगों का अधिक उपयोग करना पड़ा। इसी कारण उनकी लंबाई बढ़ गई। मतलब कह रहा है कि वातावरणीय परिवर्तन के कारण उन्हें घास तथा शाकीय पादप नष्ट हो गए। जब नष्ट हो गए तो पहले वे सामान्य आकार के थे, जैसे मतलब उनकी गर्दन ऊँची नहीं थी, उनकी अगली टांग ऊँची नहीं थी, लेकिन जब वे सॉरी ऊँची नहीं, लंबी नहीं थी, लंबी रहेगा, लंबी नहीं थी, लेकिन जब वो उनको भोजन नहीं मिला तो वे ऊँचे पादपों से अपना भोजन प्राप्त करने लगे और इसके लिए उनके आ, उनको अपनी अगली टांगे को अगली टांगों को जो आगे वाली टांगे होती है उनको बहुत ऊँचा उठाना पड़ता था और गर्दन को भी लंबा उठाना पड़ता था। तो इसके वजह से आ, उनके अपने प्रयास के कारण गर्दन तथा आगे की टांगों का उपयोग अधिक करना पड़ा। इसी कारण उनकी लंबाई क्या हो गई, बढ़ गई और अब इस समय में वही लंबे गर्दन वाले ही जिराफ पाए जाते हैं।
अगला क्या है, मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है? ये तीसरे का का है, ये चार नंबर का है। तो मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है? तो युग्मक जनन के समय अर्धसूत्री विभाजन द्वारा अगुणित युग्मकों का निर्माण होता है। युग्मक जनन के समय अर्धसूत्री विभाजन द्वारा अगुणित युग्मकों का निर्माण होता है, जिनमें स्त्री से बने युग्मक अंड, युग्मक का मतलब अंड में कितने गुणसूत्र होते हैं? बाईस प्लस एक्स, यानी कि देखिए मनुष्य में छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं, यानी कि तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, ठीक। तेईस जोड़ी गुणसूत्र में से बाईस जोड़ी जो गुणसूत्र होते हैं वो एक्स एक्स होते हैं, लेकिन जो तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र स्त्रियों में तो एक्स एक्स होता है, लेकिन पुरुषों में एक्स वाई हो जाता है। तो इसीलिए इसको बाईस को एक जगह लिख दिया है और एक्स को अलग कर दिया है, ठीक है। तो स्त्रियों मतलब कि स्त्री में बने युग्मक यानी अंड में बाईस प्लस एक्स गुणसूत्र, ठीक है, तथा पुरुष में दो प्रकार के युग्मक शुक्राणु बाईस प्लस एक्स तथा बाईस प्लस वाई। जैसे इसमें एक्स एक्स ही तेईसवां वाला एक्स एक्स स्त्रियों में जो तेईसवां गुणसूत्र होता है वो एक्स एक्स ही होता है, जबकि पुरुषों में तेईसवां गुणसूत्र एक्स वाई होता है, ठीक। तो यहाँ पर तो एक्स एक्स ही रहेगा यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एक एक्स और एक वाई गुणसूत्रों वाले बनते हैं, जो युग्मक होते हैं एक एक्स और एक वाई वाले गुणसूत्र वाले युग्मक बनते हैं। अब निषेचन के समय नर से प्राप्त शुक्राणु वाई या एक्स गुणसूत्र वाला अंड से मिलता है, चाहे वाई वाला मिलेगा चाहे एक्स वाला मिलता है। इसके फलस्वरूप बने युग्मनज चौवालीस प्लस एक्स एक्स, अगर एक्स से मिलेगा तो चौवालीस प्लस एक्स एक्स हो हो जाएगा, अगर वाई से मिलेगा तो चौवालीस प्लस एक्स वाई हो जाएगा, एक्स वाई गुणसूत्र हो सकते हैं। इस प्रकार लिंग का निर्धारण निषेचन के समय शुक्राणु के गुणसूत्र द्वारा ही होता है होता है। क्योंकि लिंग गुणसूत्र के अनुसार, क्योंकि लिंग गुणसूत्र के अनुसार बनने वाले युग्मनज निम्नलिखित प्रकार से नर या मादा शिशु में विकसित होते हैं। अगर चौवालीस प्लस एक्स वाई है तो वह लड़का होगा, अगर चौवालीस प्लस एक्स एक्स है तो वो लड़की होगी। चलिए इसी को हम चित्र के माध्यम से देखते हैं। जैसे देखिए, ये मान लीजिए एक नर है, मान लीजिए पर देखते हैं, ये मान लीजिए नर है, ठीक है, ये रुक जाइए एक मिनट, ये नर है और ये मादा, यानी कि मेल और फीमेल। तो जब नर में क्या होता है, नर में यानी तेईस जोड़ी जो गुणसूत्र होते हैं उसमें से बाईस जोड़ी गुणसूत्र एक्स एक्स होता है, तेईसवां क्या होता है एक्स वाई। तो तेईसवें वाले गुणसूत्र को हम लेंगे क्योंकि लिंग का निर्धारण तेईसवें वाले गुणसूत्र से ही होता है, इसलिए हमसे हमको यहाँ पर इससे मतलब नहीं है, हमको यहाँ इससे मतलब है। तो एक्स वाई जो होता है वो नर में होता है। फिर देखिए मादा मादा में जो तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र होता है वह एक्स एक्स होता है, तो यहाँ पर एक्स एक्स है, यहाँ पर एक्स वाई है। तो इसमें जब अर्धसूत्री विभाजन होता है, इसमें क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन। अर्धसूत्री विभाजन का मतलब सूत्रों का आधा हो जाना। तो जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो एक्स वाई ये दोनों आधे, ये एक्स वाई जो एक में ये आधे हो जाते हैं, एक यक्स और एक वाई, यानी कि इनके जो स्पर्म्स होते हैं एक यक्स होते हैं और एक वाई। अब इसमें भी अर्धसूत्री विभाजन होता है तो इसके दोनों स्पर्म एक्स एक्स होते हैं, तो दोनों अलग हो गए। अब देखिए नर का अगर एक्स स्पर्म मादा के अगर एक्स ओवम से फर्टिलाइज्ड होगा तो क्या होगी, गर्ल यानी लड़की होगी। तो यानी कि जो मादा का सॉरी जो नर का एक्स ये गुणसूत्र है, ये मादा के एक्स गुणसूत्र से जब मिलेगा तो क्या होगा, एक्स एक्स। फिर इस फिर यही एक्स गुणसूत्र जब इसके फिर इस दूसरे वाले एक्स गुणसूत्र से मिलेगा तब भी एक्स एक्स होगा। फिर ये ये जो वाई वाला गुणसूत्र है, जब ये वाई वाला गुणसूत्र इस एक्स गुणसूत्र से मतलब फर्टिलाइज होगा तो क्या होगा, एक्स वाई होगा। फिर ये वाई वाला इससे फर्टिलाइज होगा तो भी एक्स वाई होगा। तो कहने का मतलब है यहाँ पर अगर एक्स एक्स होता है, यानी कि अगर चौवालीस जो पहले से है वो और प्लस ये एक्स एक्स मिल जाएगा तो चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, यानी छियालीस गुणसूत्र पूरे हो गए। अगर इस कंडीशन में है तो अगर यक्स एक्स है तो लड़की होगी, इसमें भी एक्स एक्स है ये भी लड़की है। अगर यक्स वाई है तो लड़का और एक्स वाई है तो लड़का, यानी चौवालीस प्लस अगर एक्स वाई है तो लड़का और चौवालीस प्लस एक्स एक्स है तो क्या होगी, लड़की होगी। तो फिफ्टी परसेंट गर्ल और फिफ्टी परसेंट बॉयज़, यानी पचास प्रतिशत चाहे जिस जंतु में जब ये जो जनन की प्रक्रिया होती है तो उसमें पचास प्रतिशत लड़का और पचास प्रतिशत लड़की होने के चांसेस होते हैं जंतु मतलब मनुष्य में। अगर कोई और जंतु है तो पचास प्रतिशत नर तथा पचास प्रतिशत मादा जंतुओं होते हैं जिसमें होता है लैंगिक जनन, ठीक है। तो ये आपका हो गया मनुष्य में लिंग निर्धारण। अगला आपका है चौथे का खा, अच्छे संसाधनों तथा क्षयशील संसाधनों में विभेद कीजिए। अच्छे संसाधनों तथा क्षयशील संसाधनों में विभेद कीजिए। तो अच्छे तथा क्षयशील संसाधन, चलिए इसको देख लेते हैं। तो पहला क्या है इसमें, ये अच्छे संसाधन ये स्वतः ही एक निश्चित समय में स्वयं को पुनः निर्मित कर लेते हैं। अच्छे संसाधन में क्या होता है, ये स्वतः ही एक निश्चित समय में स्वयं को पुनः निर्मित कर लेते हैं, जबकि ये एक बार उपयोग में आने के बाद पुनः नवीनीकृत नहीं किए जा सकते हैं। जो क्षयशील संसाधन होते हैं, अगर एक बार वो उनका क्षय हो गया, उनका उपयोग हो गया है मान लीजिए, तो वो अगर समाप्त हो गए तो उनको दोबारा नवीनीकृत नहीं किया जा सकता है, जबकि ये स्वयं को पुनर्निर्मित कर सकते हैं। दूसरा अंतर, ये पुनः नव्यकरणीय और पुनः भरणीय संसाधन है। ये पुनः नवीकरणीय और पुनः भरणीय, यानी कि इनका नवीकरण भी किया जा सकता है और पुनः इनका भरण भी किया जा सकता है, लेकिन ये पुनः नवीकरणीय और पुनः भरणीय संसाधन नहीं है। तीसरा अंतर क्या है कि इनके संरक्षण की आवश्यकता, इनको जो होती है संरक्षण की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि यह स्वतः ही पुनर्निर्मित हो जाते हैं, जैसे उदाहरण में सूर्य का प्रकाश, जल आदि। तो इनकी देखिए जल का संरक्षण करना चाहिए, लेकिन ये पुनर्निर्मित हो जाते हैं। लेकिन इसमें क्या है, भविष्य में उपयोग हो भविष्य में उपयोग करने के लिए इनके संरक्षण के लिए विभिन्न कदम उठाने की आवश्यकता होती है, जैसे लोहा, कोयला, पेट्रोलियम, ठीक है, ये सब, इन सब चीज़ों में। और ये जो है प्रकृति में असीमित मात्रा में उपलब्ध हैं, जबकि ये प्रकृति में क्या है, सीमित मात्रा में उपलब्ध हैं। तो इस तरीके से ये अच्छे और क्षयशील संसाधन, ये भी आपका चार नंबर का था। अगला देखिए, इसमें जो है, ये जो चौथे का का और चौथे का खा था, इसमें अथवा करके भी रहता है, तीसरे के का और तीसरे के खा में अथवा करके भी रहता है। तो अथवा वाला जो क्वेश्चन था वो आपका सिलेबस का नहीं था, इसलिए हमने इसको इसमें अथवा वाले क्वेश्चन को नहीं रखा है, ठीक है। अगला देखिए, चौथे का आपका चौथा जो है लॉन्ग आंसर है आपका, चौथे में दो रहता है, एक आपको करना रहता है लॉन्ग। तो चलिए पहला देखते हैं चौथे का, मतलब एक है ये और एक अथवा के बाद में। तो वृक्काणु यानी नेफ्रॉन की रचना तथा उसकी कार्यविधि का वर्णन कीजिए। तो नेफ्रॉन यानी <clears throat> जो वृक्काणु की आंतरिक संरचना, तो देखिए वृक्क के मध्य में अगर हम जब वृक्क को देखेंगे तो देखिए वृक्क की आंतरिक संरचना कैसी होती है। अगर वृक्क के मध्य में लगभग खोखला तथा कीप के आकार का भाग होता है, यह क्रमशः सकरा होकर मूत्र नलिका का निर्माण करता है, इसे पेल्विस कहते हैं। देखिए वृक्क के अंदर ही वृक्क नलिका होती है, इसलिए हमको वृक्क की संरचना पढ़नी पड़ेगी। तो इसे ही क्या कहते हैं, पेल्विस कहते हैं। वृक्क का बाहरी भाग वल्कुट तथा भीतरी भाग क्या कहलाता है, मेडुला कहलाता है। अब देखिए यहीं पर देखिए, यहाँ से वृक्क में असंख्य अत्यंत कुंडलित तथा लंबी नलिकाएं होती हैं, इन्हें वृक्क नलिकाएं या इन्हें क्या कहते हैं, नेफ्रॉन कहते हैं। वृक्क में अत्यंत कुंडलित तथा लंबी नलिकाएं होती है, इन्हें नलिकाएं या नेफ्रॉन कहते हैं। ये वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती हैं। क्यों? क्योंकि वृक्क में ही परानिस्यंदन का कार्य होता है, यानी फिल्ट्रेशन का कार्य होता है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का। तो वृक्क नलिकाएं एक बड़ी संग्रह नलिका में खुलती है, प्रत्येक संग्रह नलिका पिरामिड में खुलती है। वृक्क में 10 से 12 पिरामिड दिखाई देते हैं जो अपने सक्रिय भाग द्वारा पेल्विस में खुलते हैं। तो ये आपकी क्या है, वृक्क नलिका की संरचना है। ये आपकी क्या है, वृक्क नलिका की संरचना। अब इसमें देखिए, <clears throat> इसमें एक मिनट छोटा करें पहले।
अब देखिए वृक्क नलिका की संरचना में जैसे देखिए इसमें क्या होता है कि एक दूरस्थ कुंडलित नलिका होती है। ये जो है ये लंबी सी जो है ये क्या है, ये संग्रह वाहिनी है। अब ये देखिए आरोही अवरोही, यहाँ पर एक आरोही है, यानी मतलब बढ़ते हुए क्रम में, मतलब यहाँ पर एक बढ़ते हुए क्रम में रहता है, एक घटते हुए क्रम में। फिर ये जो यू आकार की मुड़ी हुई संरचना होती है ये क्या होती है, हेनले का लूप इसे कहते हैं। और ये जो आपको ब्लैक ब्लैक दिख रही हैं ये सारी चीज़ें, ये क्या होती हैं, ये रुधिर केशिकाओं का इस पर जाल फैला हुआ होता है। ये दूरस्थ कुंडलित नलिका है। दूरस्थ इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये इस ग्लोमेरुलस जो संरचना है यानी जो ये केशिका गुच्छ है इससे दूर स्थित है, इसलिए इसे दूरस्थ कुंडलित नलिका कहते हैं। जबकि ये ये जो समीपस्थ कुंडलित नलिका है ये ग्लोमेरुलस यानी केशिका गुच्छ के समीप में स्थित है, इसलिए इसे समीपस्थ कुंडलित नलिका भी कहते हैं। अब देखिए इसमें एक होती है, इसमें एक क्या होती है, एक होती है वृक्क धमनी की शाखा। यहाँ पर वृत्त एक ही होती है वृक्क धमनी की शाखा में एक अववाही धमनी होती है और एक अपवाही धमनी होती है। ये अववाही धमनी का और अपवाही नलिका लिखा हुआ है, तो ये अपवाही धमनी भी कह सकते हैं। तो एक जो होता है वो क्या करता है, वृक्क में अशुद्ध रुधिर को लाने का काम करता है और एक अशुद्ध जो शुद्ध रुधिर होता है उसको पूरे शरीर में पहुंचाने का काम करता है। तो चलिए वृक्क की जो वृक्क की संरचना में जैसे क्या होता है उसको हम एक बार आपको बताते हैं। तो जैसे नेफ्रॉन क्या करता है, नेफ्रॉन में जो जैसे ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, लवण और ये जो प्रचुर मात्रा, जैसे अगर हम नेफ्रॉन की क्रियाविधि को देखें तो इसमें क्या होता है कि इसमें जो निस्यंदन की क्रियाविधि में होता है, निस्यंदन की क्रियाविधि में कुछ पदार्थ जैसे क्या होता है, ग्लूकोज होता है, अमीनो अम्ल होता है, ग्लूकोज ग्लूकोज हैं, अमीनो अम्ल हैं, लवण हैं, तो ये सब क्या करते हैं, इनमें जो है प्रचुर मात्रा में, एक मिनट एक मिनट, इसमें क्या होता है कि प्रचुर मात्रा में जल रह जाता है। जैसे जैसे मूत्र इस नलिका में प्रभावित होता है, इन पदार्थों में फिर क्या होता है, पुनरावशोषण होता जाता है। और देखिए इसमें क्या होता है, जैसे वोमेन संपुट, ये जो ये जो आपकी कप की आकार की संरचना आपको दिख रही है इस तरीके से, ये वाली संरचना, ये क्या होती है, वोमेन संपुट। यहाँ पूरा नामकरण नहीं किया है तो ये वोमेन संपुट होता है। और इस बोमेन संपुट में, इस बोमेन संपुट में इस आकार की संरचना जो आपको दिख रही है ये क्या होती है, ग्लोमेरुलस या इसको हम केशिका गुच्छ कहते हैं। तो इसमें वोमेन संपुट में ग्लोमेरुलस की अववाही धमनिका, यानी अववाही धमनिका के द्वारा जितना रुधिर लाती है, मतलब अववाही धमनिका जितना रुधिर लाती है वह अपवाही धमनिका से निकल नहीं पाता है। मतलब कि यहाँ से लाई तो ये ऐसा नहीं कि ये अपवाही धमनी से तुरंत निकल जाए, तो वह निकल नहीं पाती है।
जिसके कारण क्या होता है कि रुधिर प्लाज्मा के दबाव के कारण रुधिर छन कर वृक्क नलिका के स्रावी भाग में आ जाता है। अब ये तुरंत इससे तो निकल नहीं पाता है, इसलिए इस यहाँ से जितना भी रुधिर रहता है वो यहाँ से छन कर इस स्रावी भाग में प्रवेश करता है। अब देखिए इसे नेफ, जो इस यह प्रक्रिया जो हुई है इसे नेफ्रिक निस्यंदन कहते हैं, यानी कि वृक्क में निस्यंदन हो रहा है इसलिए इसे नेफ्रिक निस्यंदन, सॉरी वृक्काणु में हो रहा है इसलिए इसे नेफ्रिक निस्यंदन भी कहते हैं। इस प्रक्रिया में परानिस्यंदन की प्रक्रिया भी होती है जिसे अपोहन कहते हैं। अब देखिए ये क्या होता है कि इसमें से जो क्या होता है इस प्रक्रिया में, यानी नेफ्रिक निस्यंदन में, यानी इस प्रक्रिया में जो हुआ है यहाँ पर क्या घटना होती है कि इसमें प्लाज्मा प्रोटीन्स को छोड़कर, इसमें मतलब प्लाज्मा प्रोटीन्स जो आपके लिए उपयोगी हैं उनको छोड़कर रुधिर प्लाज्मा के सभी घटक जो होते हैं इसमें होते हैं। तो अपवाही धमनिका क्या करती है, वृक्क नलिका के स्रावी भाग के चारों ओर क्या बना लेती है, एक जाल सा बना लेती है जिसे परिनलिका केशिका जालक भी कहते हैं। यानी कि इसके जो वृक्क नलिका के स्रावी भाग, ये देखिए स्रावी भाग में एक जाल सी संरचना बन जाती है जिसे परिनलिका केशिका जालक भी कहते हैं। इस स्रावी नलिका के प्रारंभिक भाग में लाभदायक पदार्थों का पुनरा, मतलब इसके अंदर की संरचना है ये, तो उसमें क्या होता है कि परानलिका की सॉरी नलिका के प्रारंभिक भाग में लाभदायक पदार्थों का पुनः अवशोषण कर लिया जाता है, यानी जो आपके लिए आपके शरीर के लिए आवश्यक है उसका पुनः अवशोषण कर दिया कर लिया जाता है और जो अनावश्यक होता है वो शेष उत्सर्जी पदार्थों को स्रावी नलिका में स्रावित कर दिया जाता है। जो आवश्यक है उसको ले लिया गया, जो अनावश्यक है उसको उत्सर्जित कर दिया जाता है। अब स्रावित नलिका के दूरस्थ कुंडलित भाग में पहुंचने वाला नेफ्रिक निस्यंदन, यानी कि अब जो ये जो यहाँ से फिर यहाँ पर जब पहुँचेगी, सॉरी यहाँ से यहाँ पर पहले पहुँचेगी, इधर एक मिनट, यहाँ से इधर पहले पहुँचेगी दूरस्थ कुंडलित नलिका में। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब दूरस्थ कुंडलित नलिका में पहुँचने से जब इसमें, एक मिनट रुक जाइए, पहले इसको देखते हैं, यानी कि यहाँ से स्रावी भाग में जो प्रवेश किया, देखिए ये थोड़ी नलिका एक ही में मिली दिख रही है ना, तो स्रावी भाग में यहाँ अंदर जालक की नुमा संरचना पाई जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, पुनरावशोषण की क्रियाविधि होती है। पुनरावशोषण की क्रियाविधि के कारण जितने भी आवश्यक पदार्थ होते हैं वो आ, मतलब ग्रहण कर लिया जाता है और जो अनावश्यक पदार्थ होता है वो क्या होता है, उत्सर्जित कर दिया जाता है। तो जब यहाँ से यहाँ पर पहुँचेगा, यानी दूरस्थ कुंडलित नलिका के पास, क्योंकि यहाँ से रुधिर आया, फिर इसमें प्रवेश किया, फिर यहाँ से ये यहाँ पर आएगा, अब यहाँ से ये दूरस्थ कुंडलित नलिका में जब जाता है तो दूरस्थ कुंडलित नलिका में जो नेफ्रिक भाग होता है वहाँ पर क्या होता है, अब समझ लीजिए कि आपके शरीर से जितना आवश्यक था वो आपके शरीर से ग्रहण कर लिया गया, शरीर में ग्रहण कर लिया गया, यानी कि ब्लड के द्वारा फिर उसको पहुँचा दिया जाएगा आपके आवश्यक शरीर के भाग में। और जो अनावश्यक है यानी कि जिसका यूज आपके शरीर में नहीं है, यानी कि जो यूरिन होता है, अब उस यूरिन को, ये यूरिन जो होता है ये दूरस्थ कुंडलित नलिका के संग्रह भाग में आकर के एकत्रित होता है। यहाँ संग्रह भाग में आ जाता है, यानी संग्रह वाहिनी में आकर के एकत्रित होता है। अब ये क्या होता है, इस संग्रह वाहिनी का संबंध किससे होता है, यूरेथ्रा से होता है, यानी कि मूत्राशय में पहुंचा दिया जाता है। फिर वहाँ पर यूरेथ्रा में समय समय पर जब यूरिन वहाँ पर एकत्रित हो जाता है तो उसको शरीर से उत्सर्जित कर दिया जाता है, यानी मूत्र को फिर उत्सर्जित कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से वो हमारे शरीर का अनाव मतलब हमारे शरीर में अगर यूरिन ज़्यादा समय तक रहता है तो वो हमारे लिए हानिकारक भी हो सकता है। तो इस तरीके से वृक्क नलिका के द्वारा जो अनावश्यक पदार्थ होते हैं उसका अल्ट्रा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन यानी परानिस्यंदन के माध्यम से उत्सर्जी पदार्थ को हमारे शरीर से बाहर उत्सर्जित कर दिया जाता है। तो ये नेफ्रॉन की पूरी क्रियाविधि है और ये यूरिन के निर्माण की क्रियाविधि है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, इसी को हमने समझाया है। अगला देखिए, अगला आपका क्या है कि पादप में जल और खनिज लवण के वहन की विधि का वर्णन कीजिए। ये भी आपका सात नंबर का है, पादप में जल और खनिज लवण के वहन की विधि का वर्णन कीजिए। तो आप चाहे उसको कीजिए चाहे इसको, अथवा में मतलब एग्जाम में अभी आपको दोनों तैयार करना पड़ेगा। अब देखिए, खनिजों लवणों का अवशोषण भी मूल रोमों द्वारा ही होता है। पौधे खनिज लवणों का अवशोषण किसके रूप में करते हैं, आयनों के रूप में करते हैं। पौधों के लिए आवश्यक तत्व जैसे पोटेशियम, कैल्शियम व मैग्नीशियम आदि भूमि में क्लोराइड, फास्फेट या नाइट्रेट आदि के रूप में पाए जाते हैं और मृदा में उपस्थित मृदा में मृदा जल में घुलने पर यह क्रमशः कैल्शियम प्लस मतलब calcium potassium ion, calcium ion, magnesium ion और ये क्या है, फास्फेट आयन और क्लोरीन आयन, नाइट्रेट आयन के रूप में विघटित हो जाते हैं। यानी कि जो पौधों में खनिज लवणों का वहन या अवशोषण होता है वो किसके रूप में होता है, आयनों के रूप में होता है। किसके रूप में, आयनों के रूप में। ये वैसे नहीं हो सकता है कि ज, मतलब कि खनिज लवणों का अवशोषण ये किसके द्वारा करते हैं, आयनों के ही रूप में इसमें होता है। अब देखिए जैसे कि यहाँ पर जल के वहन का आ, मतलब जल के जल को जो पूरे वो जाइलम के माध्यम से पहुँचते हैं, इसको दिखाया गया है। तो जल के साथ ही खनिज, जल के साथ खनिज लवण भी मिल करके जाते हैं। तो देखिए जो मूल रोम होते हैं, इस मूल रोम में मिट्टी के कण, इस मूल रोम को मिट्टी के कण क्या होते हैं, जकड़े हुए रहते हैं, पकड़े रहते हैं। और इस मूल रोम में जब हम जल डालते हैं और मिट्टी के द्वारा जो खनिज लवण होते हैं इसमें अवशोषित कर लिया जाता है। फिर ये क्या होते हैं, मूल रोम, मिट्टी मृदा कणों से फिर ये मूल रोम में पहुंचते हैं। अब देखिए जैसे जैसे ये पहुंचते हैं उसको एरो के माध्यम से यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है, ठीक है, एरो के माध्यम से। तो पहले मूल रोम में पहुँचे, फिर ये एपिब्लेमा लेयर होती है यहाँ, फिर कार्टेक्स भाग में पहुँचता है, फिर पेरिसाइकिल भाग में पहुँचता है, फिर एंडोडर्मिस यानी कि यहाँ फ्लो, ये फ्लोएम है तो फ्लोएम तो खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण करता है और ये जाइलम पार्ट में पहुँचता है। अब जो ये आपका ये पूरा लेयर है इसे हम क्या कहते हैं, मार्ग कोशिका। तो ये मार्ग कोशिका के माध्यम से यहाँ जाइलम तक पहुँचता है। अब देखिए यहाँ पहुँचने में इसको क्या-क्या प्रक्रिया करनी पड़ती है। तो मूल रोमों से जल और लवण जो होते हैं वो किसके द्वारा पहुँचते हैं, जाइलम वाहिनियों। देखिए यहाँ पर जाइलम वाहिनियों के माध्यम से, अब देखिए यहाँ पर ये जाइलम में जब पहुँच गए, अब ये जाइलम वाहिनियों से फिर क्या होंगे, ये पौधों के प्रत्येक भाग में यानी जड़, तना, पत, सॉरी जड़ से तो जाते हैं, तना, पत्ती, इन सब में ये पहुँचेंगे। तो मूल रोम से जल और लवण, मूल रोमों से जल और लवण क्या होते हैं, जाइलम वाहिनियों में पहुँचते हैं। और जाइलम वाहिनियाँ मोटी दीवारों वाली नलिकाएं हैं। जाइलम वाहिनियाँ क्या होती हैं, ऐसे मोटी दीवारों वाली नलिकाएं होती हैं और जो मृत कोशिकाओं की बनी होती हैं। जाइलम वाहिनियाँ किसकी बनी होती हैं, मृत कोशिकाओं की बनी होती हैं। जाइलम वाहिनियाँ एक दूसरे से जुड़कर नलिकाओं के रूप में जड़ के एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचती हैं। मतलब कि ये जो जाइलम वाहिनियाँ ऐसे रहती हैं तो ये क्या होती हैं, एक दूसरे से ऐसे जुड़ी होती हैं। नलिकाओं के रूप में जड़ के एक छोर से, यानी कि अगर ये पौधे का जड़ है तो ये पहला छोर हो गया और ये पौधे का सबसे शीर्ष भाग है तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पहुँचती हैं। जड़ों द्वारा अवशोषित, जड़ों द्वारा अवशोषित जल एवं लवणों को स्थानांतरण यानी ऊपर चढ़ना अति आवश्यक है ताकि ये पौधे के विभिन्न भागों तक पहुँच सके। 200 फुट से भी अधिक ऊंचे वृक्षों में पानी एवं खनिज लवण ऊपर तक पहुँच जाते हैं। मतलब कि चाहे वृक्ष कितना भी ऊंचा हो, 200 फुट का भी हो तो भी ये प्रक्रिया इसमें होती है। वृक्षों में पानी और खनिज लवण ऊपर तक चढ़ जाते हैं। जल एवं खनिज लवण जल एवं खनिज लवणों का स्थानांतरण जाइलम वाहिना, वाही, सॉरी, जाइलम वाहिकाओं के ल्यूमन के रास्ते से होता है। वास्तव में जाइलम वाहिकाओं का जाल पूरे पौधे में बिछा रहता है। ये जो जाइलम वाहिकाएँ होती हैं वो पूरे पौधे में बिछी हुई रहती हैं। अतः पौधों के मूल रोमों से लेकर पत्तियों के सिरों तक जल का एक सतत कॉलम बना रहता है और जल के अणुओं के बीच परस्पर आकर्षण बल यानी कि आसंजन बल बहुत अधिक होता है। यही नहीं बल्कि जाइलम वाहिकाओं की दीवारों व जल के अणुओं के बीच काफ़ी अधिक आकर्षण यानी कि आसंजन बल होता है। जब वाष्पोत्सर्जन द्वारा पत्तियों से पानी उड़ता है तब पत्तियों के ऊतकों में क्या होती है, जल की कमी होती है। जैसे एक बार मान लीजिए जल पहुंच गया तो क्या वो जल हमेशा रहेगा? नहीं। तो फिर क्या होता है कि उसमें पौधों में क्या होती है, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है और वाष्पोत्सर्जन सबसे अधिक पत्तियों के द्वारा होता है। तो जब वाष्पोत्सर्जन द्वारा पत्तियों से पानी उड़ता है तब पत्तियों के ऊतकों में जल की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है और वे पत्ती के जाइलम की वाहिकाओं से पानी को खींचती है। पानी को जब वो खींचती है तब सभी पत्तियों की जाइलम वाहिकाएं तनों व शाखाओं के जाइलम से पानी खींचती है। जब पत्ती की जाइलम वाहिकाओं से पानी खींचेगी तो सभी पत्तियों की जाइलम वाहिकाएं तनों और शाखाओं के जाइलम से भी पानी को खींचने लगती हैं। फलस्वरूप क्या होता है कि फलस्वरूप एक शक्तिशाली खिंचाव बल पैदा हो जाता है जिससे जाइलम वाहिनियों में पानी ऊपर खींचा चला जाता है। ठीक वैसे ही जैसे ड्राप में लगी रबर को दबाने से स्याही दवा के दवा से ड्रापर में चढ़ जाती है, उसी प्रकार से जल जो जल और खनिज लवण जड़ के माध्यम से पौधे के प्रत्येक भाग में पहुंच जाता है। तो इस प्रकार से पौधों में जल और खनिज लवणों का वहन होता है। तो ये आपका पूरा सेट कंप्लीट हुआ, सेट नंबर फाइव। आज के लिए इतना ही। Thank you.